Macintosh या Apple कंप्यूटर पर लॉन्चपैड और स्क्रीनशॉट का उपयोग कैसे करें? लॉन्चपैड। मैं चाहता हूं कि आप नीचे जाएं और इसे खोलने के लिए लॉन्चपैड आइकन पर क्लिक करें। जैसा कि आप जानते हैं, लॉन्चपैड आपको अपने कंप्यूटर पर सभी एप्लीकेशन या प्रोग्राम तक त्वरित पहुंच की अनुमति देता है। अब, अन्य नामक आइकन पर क्लिक करें। इनमें से अधिकतर एप्लीकेशन जिनका आप कभी उपयोग नहीं कर सकते हैं। हालांकि, चार अनुप्रयोग हैं जिनका आप कम से कम एक बार उपयोग कर सकते हैं। पहले आवेदन को माइग्रेशन असिस्टेंट कहा जाता है। यदि आप एक नया कंप्यूटर खरीदते हैं, तो आप अपने सभी एप्लीकेशन, प्रोग्राम, फाइलें, फोल्डर, पासवर्ड और संपर्कों को नए कंप्यूटर पर स्थानांतरित करने के लिए माइग्रेशन सहायक का उपयोग कर सकते हैं। साथ ही, माइग्रेशन असिस्टेंट इस सारी जानकारी को एक Mac से दूसरे Mac या पीसी से Mac में ट्रांसफ़र कर देगा। यह हमें बूट कैंप असिस्टेंट में लाता है। बूट कैंप आपको अपने Mac पर विंडोज़ चलाने की अनुमति देगा। इस प्रकार, आपका Mac कंप्यूटर या Apple कंप्यूटर एक साथ Mac कंप्यूटर और विंडोज़ कंप्यूटर हो सकता है। अगला डिस्क उपयोगिता है। डिस्क उपयोगिता वो जगह है जहां आप हार्ड ड्राइव और यूएसबी ड्राइव को प्रारूपित करते हैं। सबसे ऊपर प्राथमिक चिकित्सा नामक आइकन आपकी हार्ड ड्राइव या यूएसबी ड्राइव को ठीक करने का प्रयास करेगा। विभाजन नामक अगला आइकन ड्राइव को विभिन्न क्षेत्रों में विभाजित करेगा। इस प्रकार, यदि ड्राइव काफ़ी बड़ी है, तो आपके पास ड्राइव बैकअप ड्राइव और नियमित ड्राइव दोनों हो सकती है। या आप एक ही समय में हार्ड ड्राइव से एप्पल एप्लीकेशन या विंडोज एप्लीकेशन चला सकते हैं। अगले आइकन को मिटा कहा जाता है। मिटा हार्ड ड्राइव या यूएसबी ड्राइव पर सब कुछ हटा देगा और ड्राइव को दोबारा सुधार देगा। अगले आइकन को माउंट कहा जाता है। यदि हार्ड ड्राइव या यूएसबी ड्राइव कंप्यूटर से जुड़ा है लेकिन दिखाई नहीं दे रहा है, तो माउंट ड्राइव को फिर से जोड़ने का प्रयास करेगा। स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट लेने के दो तरीके हैं। पहला तरीका एक ही समय में शिफ्ट, कमांड और नंबर तीन कीज़ को होल्ड करना है। यह विधि पूरी स्क्रीन का स्क्रीनशॉट लेगी और छवि को दस्तावेज़ फोल्डर में रखेगी।
यदि आप छवि खोलते हैं, तो छवि का शीर्षक वह दिनांक होगा जब छवि बनाई गई थी, और वह समय जब छवि बनाई गई थी। दूसरा तरीका लॉन्चपैड को खोलना है और फिर आइकन को अन्य कहा जाता है। अब कैमरे की तरह दिखने वाले आइकन पर क्लिक करें, जिसका लेबल स्क्रीनशॉट है। यह एप्लिकेशन आपको संपूर्ण स्क्रीन या कंप्यूटर स्क्रीन के हिस्से का स्क्रीनशॉट लेने की अनुमति देता है। संपूर्ण स्क्रीन पर कब्जा नामक पहला आइकन संपूर्ण कंप्यूटर स्क्रीन का स्क्रीनशॉट लेगा। दूसरा आइकन जिसे कैप्चर चयनित विंडो कहा जाता है, केवल उस विंडो का स्क्रीनशॉट लेगा जिसमें आप वर्तमान में हैं। तीसरा आइकन जिसे कैप्चर सिलेक्टेड पार्ट कहा जाता है, आपके द्वारा चुने गए कंप्यूटर स्क्रीन के कुछ हिस्सों का स्क्रीनशॉट लेगा। चौथे आइकन को रिकॉर्ड संपूर्ण स्क्रीन कहा जाता है, पूरी स्क्रीन को एक त्वरित समय वीडियो के रूप में रिकॉर्ड करेगा। पांचवें आइकन को चयनित भाग रिकॉर्ड करें कहा जाता है, यह आपके द्वारा चयनित कंप्यूटर स्क्रीन के केवल एक भाग को त्वरित समय वीडियो के रूप में रिकॉर्ड करेगा। यदि आपने स्क्रीनशॉट विकल्पों में से एक का चयन किया है और फिर विकल्प नामक अगला आइकन चुनें, तो एक ड्रॉप डाउन मेनू प्रदान करता है जो केवल स्क्रीनशॉट के लिए है। पहली श्रेणी यह प्रदान करती है कि आप स्क्रीनशॉट या रिकॉर्डिंग को कहाँ सहेजना चाहते हैं। दूसरी श्रेणी उल्टी गिनती टाइमर का विकल्प प्रदान करती है। यह एक टाइमर दिखाएगा और जब टाइमर शून्य पर पहुंच जाएगा तो यह स्क्रीनशॉट लेगा या रिकॉर्डिंग शुरू कर देगा। यदि आपने रिकॉर्डिंग विकल्पों में से एक का चयन किया है और फिर विकल्प नामक अगला आइकन चुनें, तो माइक्रोफोन नामक एक अतिरिक्त श्रेणी प्रदान करेगा। आप इस श्रेणी का उपयोग यह चुनने के लिए कर सकते हैं कि आप किस माइक्रोफोन का उपयोग करना चाहते हैं, जैसे आंतरिक माइक्रोफोन या बाहरी माइक्रोफोन। आप इसे नो साउंड या नो ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए भी कह सकते हैं। अंतिम श्रेणियों को फ्लोटिंग थंबनेल अंतिम चयन याद रखें और माउस क्लिक दिखाएं कहा जाता है। फ्लोटिंग थंबनेल नामक श्रेणी आपके द्वारा अभी अभी रिकॉर्ड की गई चीज़ों का एक थंबनेल दृश्य प्रदान करेगी और कुछ सेकंड के बाद गायब हो जाएगी।
रिमेंबर लास्ट सिलेक्शन नाम की कैटेगरी का मतलब है कि आपको अपने चुने हुए एरिया को रीसेट करते नहीं रहना पड़ेगा। शो माउस क्लिक्स नामक श्रेणी हर बार जब आप किसी चीज़ पर क्लिक करने के लिए माउस का उपयोग करते हैं तो एक काला घेरा रिकॉर्ड और दिखाएगा, जैसा कि आप मेरे सभी वीडियो में देखते हैं।
कृपया लाइक पर क्लिक करें, कमेंट करें या सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।